तो छोटे छोटे मासूम बच्चे जो आठ साल बारह साल का है, जो उनको जो है ना स्वस्थ जो है ना ऑक्सीजन लेना चाहिए, अभी वो जो है ना गांजा और ये बीड़ी सिगरेट जो है ना धुआँ खींच रही है। तो कहीं ना कहीं हमारे देश का भविष्य के साथ बर्बादी का कारण बन रही है नशा, क्योंकि नशा के कारण हमारे देश का भविष्य युवा बर्बाद हो रही है। और जिस प्रकार हमारे देश का भविष्य युवा बर्बाद हो रही है, इसे रोकने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का जिम्मेवारी बनती है कि देश का भविष्य को बचाना, ना कि उसे मिटाना। आज़ाद भारत में दो प्रकार की शिक्षा क्यों? एक सरकारी स्कूल, दूसरी प्राइवेट स्कूल। इस देश में संविधान जब एक है, देश का प्रधानमंत्री एक है, देश का राष्ट्रपति एक है, तो हमारे देश की शिक्षा क्यों नहीं है?
भाई देश की आज़ादी बचाने के लिए लोग फांसी पर चढ़े हैं, क्या ये अपने अहंकार को दूर करके इकट्ठा नहीं हो सकते? इन्हें शर्म आनी चाहिए कहीं इकट्ठा नहीं होते तो। संविधान और लोकतंत्र बिल्कुल खतरे में है। अगर ये हमारे नेताओं ने ऐसा नहीं किया तो चौबीस का लास्ट चुनाव होगा, उसके बाद चुनाव नहीं होगा। MODI जी और आरएसएस संविधान के समर्थक कभी नहीं रहे, ना आगे रहेंगे। जो लोग संविधान की शपथ लेकर के उसका उल्टा काम करते हैं वो देशद्रोही हैं।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के JANTAR MANTAR पर और ये अ, इन लोगों का आप पोस्टर देख सकते हैं। इन लोगों ने अ, जिला धनबाद झारखंड से दिल्ली JANTAR MANTAR तक पद यात्रा निकाली है और ये लोग अ, पूरे चौंसठ दिन के बाद यहाँ पे पहुँचे हैं और इनकी जो बारह मुख्य मांगे हैं वही हम जानने की कोशिश करते हैं।
जी आप बताइए, 1250 किलोमीटर की पैदल पदयात्रा करके आए हैं, चौसठ दिन का वक्त हो गया है, ऐसे में क्या कुछ आपकी मांगे हैं? दिल्ली के JANTAR MANTAR पधारे हैं, क्या कुछ कहना चाहते हैं?
सबसे पहले आप तमाम मीडिया चैनल वालों को मैं धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि आपके माध्यम से हमारी बातें देश की जनता बहुजन मूवमेंट तक, हमारे बहुजन सारे लीडरशिप तक पहुंचेंगे, इसलिए मैं आभार धन्यवाद करता हूं तमाम मीडिया बंधुओं को। हमने ये आंदोलन तीन चरणों पे आंदोलन कर रहे हैं। पहली चरण 25 अगस्त को मैं जिला स्तरीय धरना किया। दूसरी चरण 3 सितंबर 2023 को जिला धनबाद झारखंड से पैदल यात्रा का आरंभ किए, जो कि फाइनली चौंसठ दिन में देश के राजधानी JANTAR MANTAR तक पहुँचे और यहाँ 6 नवंबर को मैं अपने पद यात्रा को समाप्ति किए। और तीसरी चरण का जो आज आंदोलन है, एक दिवसीय आंदोलन है। अगर हमारे बारह प्रमुख मांगे माननीय प्रधानमंत्री जी अगर मांगे पूरी अगर नहीं करती है तो अनिश्चितकालीन आमरण अनशन की धरना भी करेंगे, जो कि आज एक दिवसीय अनशन है। और ये मांगे अगर पूरी नहीं होती है तो हम इस मांगों को लेकर के अनिश्चितकालीन आमरण अनशन की धरना करेंगे। हमारे
धरना करने की तैयारी आपकी पूर्ण रूपेण है, लेकिन सबसे पहले धरने में जो आपकी मांगे हैं, मांगों में सबसे प्रमुखता से आपने नशे को बैन करने की बात कही है पूरे देश, पूरे देश के अंदर में, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जो हमारे जो हमारे मांगे हैं, मैं विस्तार रूप से आप लोगों को बताने का प्रयास करेंगे कि हमारे मांगे क्या हैं। हमारे पहली मांग है कि भारत में संपूर्ण नशा को बैन किया जाए, और भारत कैसे एक सफल नशा मुक्त देश बने, इसके लिए सरकार नया कानून बनाए ताकि बेचने वाले, खरीदने वाले, पीने वाले, फैक्ट्री लगाने वाले के ऊपर नॉन अवेलेबल सेक्शन के तहत केस दर्ज हो, छः महीना तक बेल ना मिले, ऐसी मजबूत कानून लाया जाए। क्योंकि नशा के कारण हमारे देश का भविष्य युवा बर्बाद हो रही है और जिस प्रकार हमारे देश का भविष्य युवा बर्बाद हो रही है, इसे रोकने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का जिम्मेवारी बनती है कि देश का भविष्य को बचाना, ना कि उसे मिटाना। वो जिस प्रकार हमारे देश का भविष्य नशा से बर्बाद हो रही है, तो माननीय प्रधानमंत्री जी से मैं मांग करता हूँ, माननीय प्रधानमंत्री जी से मैं मांग करता हूँ कि भारत का संपूर्ण नशा को बैन करने के लिए भारत में संपूर्ण नशा पदार्थों को बैन किया जाए। ये पहली मांग है। दूसरी मांग है कि हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जो भीम आर्मी के संस्थापक है और आज़ाद समाज पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इनके ऊपर में जिस प्रकार बड़े हमला हुई है और बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद कई इतने बड़े पैमाने में JANTAR MANTAR पे बहुत बड़ी आंदोलन की है, लेकिन अभी तक बड़े भाई को सुरक्षा नहीं दी है। तो इससे यह तय होती है कि सरकार चाहते हैं कि बड़े भाई के ऊपर में दोबारा हमला हो। हम नहीं चाहेंगे कि बड़े भाई के ऊपर में हमला हो। हमारे बहुजन जितने भी क्रांतिकारी योद्धा है सभी लोग ने चाहते हैं कि दोबारा हमला हो, इसलिए हम लोग चिंतन किए हुए हैं कि भाई के सुरक्षा के लिए हम लोग संघर्ष करेंगे। इसलिए मैं सरकार से मांग करता हूँ कि बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी को जेड प्लस सुरक्षा दिया जाए। ये दूसरी सबसे बड़ी मांग है। तीसरी मांग है कि एक देश एक शिक्षा लाया जाए। इस देश में संविधान जब एक है, देश का प्रधानमंत्री एक है, देश का राष्ट्रपति एक है, तो हमारे देश की शिक्षा क्यों नहीं है? आज़ाद भारत में दो प्रकार की शिक्षा क्यों? एक सरकारी स्कूल, दूसरी प्राइवेट स्कूल। ऐसी गैर बराबरी शिक्षा को समाप्ति किया जाए और शिक्षा में समानता लाया जाए। चाहे इस देश में ADANI अंबानी का बेटा हो या फिर इस देश का गरीब का बेटा हो, चाहे मुख्यमंत्री का बेटा हो या प्रधानमंत्री का बेटा हो या इस देश में मुखिया और एक किसान का बेटा हो या गरीब का बेटा हो, सबका बेटा एक छत के नीचे समान शिक्षा, बेहतर शिक्षा, फ्री शिक्षा हो, ऐसा शिक्षा नीति लाया जाए। ये तीसरी सबसे बड़ी मांग है। चौथी मांग है कि सफाई कर्मचारियों का भी देशभक्ति का सम्मान और शहीद का दर्जा दिया जाए। इस देश में दो प्रकार के जवान हैं, एक वो जो जिला से लेकर सरहद तक खड़े होकर के आपको हमें पूरे देशवासियों को बचाने का कार्य करते हैं, एक वो जवान, दूसरी वो सफाई कर्मचारी जो पूरी देश की गंदगी को साफ करके आपको हमें पूरे देशवासियों को बचाने का कार्य करते हैं। इन संघर्ष में दोनों ही शहीद होते हैं, एक दुश्मन की गोली से, दूसरी वो सफाई कर्मचारी गंदगी के चपेट में आने से, दोनों ही शहीद होते हैं। लेकिन एक को शहीद का दर्जा दी गए हों और एक नहीं। मैं इसलिए मैं मांग करता हूं सरकार से कि हमारे देश का सफाई कर्मचारियों को भी देशभक्ति का सम्मान और शहीद का दर्जा दिया जाए। नेक्स्ट मांग है कि हमारे देश के जो सफाई कर्मचारी हैं, आज इस सफाई कर्मचारियों का वैकेंसी निकाला हुआ है। एक तरफ देश के जवानों का वैकेंसी निकाल करके, जवानों का वैकेंसी निकाल करके उनको सम्मान देते हैं, दूसरी तरफ हमारे देश के सफाई कर्मचारियों का वैकेंसी को रोक करके इस देश में सबसे बड़ी बेईमानी हो रही है। इसलिए केंद्र सरकार से मांग है कि सफाई कर्मचारियों का भी उनके आ, आ, सरकारी वैकेंसियाँ निकली निकाली जाए। नेक्स्ट मांग है कि केंद्र द्वारा ओबीसी जाति जनगणना की जाए और साथ में इसमें क्रीमी लेयर को समाप्ति किया जाए।
और नेक्स्ट मांग है कि हमारे जो देश का सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट, उस जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायालय जो हमारे सर्वोच्च न्यायालय जो है सुप्रीम कोर्ट का जो जजों का जो सीटें हैं वो सीटें संख्या के आधार पे वो नियुक्ति किया जाए। S C S T O B C के आधार पे जो हमारे देश का संख्या है, S C S T O B C minorities की जो संख्या है उस संख्या के आधार पर देश के सबसे बड़े न्यायालय जो हमारे सुप्रीम कोर्ट है वो न्यायाधीश की सीटें, वो जजों का सीटें संख्या के आधार आधार पर भरा जाए। नेक्स्ट मांग है हमारे जो ये दसवीं मांग है हमारे जो झारखंड में, जो हमारे झारखंड में एक समय में दो बेटी का हत्या हुई थी, एक अंकिता सिंह का ना, अंकिता सिंह नाम थी, दूसरी आ, हमारे लक्खी देवी जो हाड़ी समाज बहुजन समाज के बेटी है। यानी दो जिला में दो हत्या हुई थी, एक दुमका के रहने वाली अंकिता सिंह और एक धनबाद के रहने वाली बेटी थी जो वो सफाई कर्मचारी के बेटी थी। दो दो हत्या हुई, दो समय एक समय में दो बेटी हत्या हुई, लेकिन एक बेटी को यानी झारखंड सरकार द्वारा एक बेटी को 10 लाख रुपया और बीजेपी विधायक द्वारा एक बेटी को 28 लाख रुपया अंकिता सिंह के परिवार वालों को उनको आर्थिक सहायता दी। लेकिन दूसरी तरफ जो हमारे सफाई कर्मचारी के बेटी थी उनको सरकार ना ही झारखंड सरकार द्वारा ना ही बीजेपी विधायक द्वारा उनको आर्थिक सहायता दी। इसलिए मैं केंद्र सरकार से मांग करता हूँ कि लक्खी देवी परिवार को तीस लाख रुपया एक सरकारी जॉब दिया जाए। और ग्यारहवीं मांग है कि हमारे जो देश का जो ईवीएम जो है वो ईवीएम को बैन किया जाए, बैलेट पेपर पर चुनाव हो। और बारहवीं मांग जो है, है वो मांग है हमारे जो हमारे धनबाद सफाई कर्मचारी जो गरीब समाज से बिलोंग करते हैं और वो जो कच्चे मकानों पर रह रहे हैं, तो हम मांग किए हुए हैं कि इन गरीब परिवार वालों को आ, कच्चे मकान की जगह उनको उन लोगों को एक पक्के मकान बना करके इन लोगों को पक्के मकान दिया जाए।
आपकी ये बारह मांगे हैं।
ये बारह प्रमुख जो मांगे हैं ये संपूर्ण बताए हैं।
अगर ये बारह मांगे पूरी नहीं होती, सरकार नहीं पूरी करती तो अगला स्टेप क्या होगा?
जी जी। देखिए, अगर ये मांगे अगर पूरी अगर सरकार अगर नहीं करती है, जो हमारे बारह प्रमुख मांगे हैं, अगर सरकार अगर मांगे हमारे पूरी अगर नहीं करती है तो आज एक दिवस से अनशन कर रहे हैं। अगर आप सरकार मांगे पूरी नहीं करेंगे तो आमरण अनशन की धरना भी करेंगे। हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी को जेड प्लस सुरक्षा के लेकर के हमारे देश में एक देश एक शिक्षा हो, हमारे देश का भविष्य युवा नशा मुक्त देश बने, इनके लिए हम अनशन तो क्या हम अपने जान के लिए तैयार हैं अनशन के माध्यम से। अगर सरकार अगर मांगे अगर पूरी नहीं करती है तो ये अनशन के माध्यम से हम अपने जान के लिए देने के तैयार हैं।
ये सारी जो आपकी मांगे हैं, ये बहुजन की मांगे हैं या किसी एक विशेष जाति की मांगे हैं?
जी। देखिए, ये बहुजन का भी मांग है और ये हमारे देश का भी मांग है।
बहुजन की मांग है तो कितने बहुजन BSP में है और कितने बहुजन आज़ाद समाज पार्टी में और कितने बहुजन इनके साथ हैं?
देखिए, हम बहुजन का जब बात करते हैं तो हम बहुजन अधिकार के लेकर के बात कर रहे हैं, ना कि राज, राजनीतिक पॉलिटिकल का बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ हाँ
मैं बहुजन का हक अधिकार के लेकर बात, बात कर रहा हूँ।
हम्म हम्म
बहुजन हमारे इस देश का पचासी प्रतिशत जनसंख्या है, उस आधार पर हम लोग चाहते हैं कि हमारा हक अधिकार हो, तभी हमारे अधिकार मिलेंगे जब हम लोग इसके लिए लड़ाई करेंगे।
हाँ हाँ।
इसलिए मैं अनशन कर रहा हूँ, इस अनशन के माध्यम से।
तो बहुजन की आप बात कर रहे हो, चाहे BSP में हो चाहे आज़ाद समाज पार्टी की आप मैं बात करूँ, बहुजन समाज पार्टी नाम तो बहुजन है, लेकिन अभी तक बहुजन समाज पार्टी में एक ही जाति का वर्चस्व है।
जी। जी। जी।
कुछ समय तक बहुजन समाज था, लेकिन आज बहुजन समाज पार्टी केवल नाम की बहुजन समाज पार्टी, लेकिन बहुजन समाज नहीं है।
ऐसे ही चंद्रशेखर रावण जी के साथ है वो भी। तो क्या कैसे बहुजन इकट्ठा होगा?
बिल्कुल आपका
बहुजन का मतलब क्या कॉन्सेप्ट क्या है? बहुजन के नाम पे केवल एक जाति के लोग इकट्ठे होकर रह जाते हैं, जबकि मैं एससी की मैं बात करूं तो एससी में भी कई सारी जातियां हैं, लेकिन एक दो जातियां तक ही बहुजन समाज का सिमट के रह जाता है। क्यों ऐसा?
बिल्कुल आपने जिस प्रकार की बात को रखें इसके लिए मैं सम्मान करता हूं। एज ए मीडिया अधिकारी जो होते हैं हमारे देश का भविष्य होते हैं। आपने जिस प्रकार इस बात को रखें कि हमारे बहुजन कैसे बनेंगे, हम तो चाहेंगे कि हमारे देश का जितने भी बहुजन मूवमेंट को लेकर के चल रहे हैं, बड़े बड़े आंदोलन कर रहे हैं, बड़े बड़े राजनीतिक मूवमेंट को बात करते हैं, तो मैं प्रयास अपने इस आंदोलन के माध्यम से ये भी ये भी संदेश दे, दे, देना चाहेंगे कि हमारे जितने भी बहुजन संगठन हैं, ये तमाम जितने भी हमारे बहुजन राजनीतिक पार्टियाँ हैं, ये तमाम सारे पार्टियाँ जब एक मंच पर आएंगे तभी हम लोग शासक की ओर बन पाएंगे, तभी हमारे सत्ता व्यवस्था में होंगे।
हम्म।
लेकिन अलग अलग संगठन में रह करके, अलग अलग सत्ता पर रह करके ये एक जो है ना बात ही रह जाएगा, एक विचार ही रह जाएगा, अन्यथा हमारा आने वाले फ्यूचर नहीं होंगे।
वो कैसे आएंगे?
और ये
सबसे ज़्यादा मैं देखूं तो BSP से अलग अलग जातियां अलग होके सबसे पहले ओम प्रकाश राजभर और अनुप्रिया पटेल के फादर, ऐसे कई सारी जातियां जिन्होंने बहुजन पार्टी में थे, बहुजन समाज पार्टी में, लेकिन उन्होंने अलग अलग जाति की पार्टी बना, अलग संगठन बना लिए। चाहे बहुजन समाज पार्टी की बात करो उत्तर प्रदेश में, चाहे समाजवादी पार्टी लालू मुलायम सिंह यादव की बात की जाए, सभी जो ऐसे हैं जाति की पार्टियां बना, लेकिन बहुजन की आप बात करें, बहुजन कॉन्सेप्ट में दिख नहीं रहा,
जी देखिए, बहुजन अगर दिख नहीं रहा है तो कहीं ना कहीं उन लोग स्वयं देखिए वह स्वयं उन लोग जो है ना खुद का ये जिम्मेवार है जो कि बहुजन के बात करते हैं और अलग अलग संगठन का रूप दिखाते हैं।
बिखरा हुआ नजर आ रहा है बहुजन। हम्म हम्म
अभी जब बात करते हैं बाबा साहब का शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो, अलग अलग संगठन होना यानी ये तय होती है हम संगठित नहीं संगठन बना रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो हम लोग संगठित तभी हो पाएंगे जब बहुजन की बात करेंगे, और बहुजन तभी हम लोग हो पाएंगे जब हम सब, है ना।
इसका जिम्मेदार आप किसे मानते हैं? अलग अलग संगठन बनना इसका जिम्मेदार है कौन?
देखिए सबसे पहले अगर जिम्मेदार का अगर बात किया जाए,
आखिर क्या वजह रही कि अलग अलग संगठन बनाया जाए? मान्यवर साहब का इतना मतलब परिश्रम रहा, उन्होंने इतनी मेहनत करके बहुजन समाज एकजुट किया और सत्ता में लेके आए, लेकिन आज सब अलग अलग हो रहा है। इसका क्या कारण रहे कि सब बहुजन समाज अलग अलग हो रहा है, अलग अलग समाज की पार्टियां बन रही हैं?
इनका एक ही कारण है कि सभी लोग चाहते हैं कि हम जो है ना एक संगठन बना करके हम बहुजन बनाने के प्रयास करेंगे।
हम्म हम्म।
एक ही उद्देश्य है इन लोगों का कि संगठन बना करके, लेकिन ये है ना, है ना,
ये, यही एक उद्देश्य है। क्या ये क्या ये माना जाए कि बहुजन जैसे बीजेपी में हर बार राष्ट्रीय तीन सौ बार चेंज हो जाता है, लेकिन BSP या समाजवादी पार्टी या अन्य जो बहुजन की पार्टियां हैं वो एक जाति की और परिवार की सिमट के रहेंगे, क्या ये कारण नहीं है?
देखिए ये जिस प्रकार अपने बातों को रख रहे हैं कि क्या कारण है कि हम लोग एक नहीं हो पा रहे हैं, क्या अलग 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 होने के कारण क्या है, इसका एक ही कारण है, सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, ये लोग अलग अलग संगठन बना करके खुद चाहते हैं कि हम बहुजन बनेंगे, लेकिन नहीं बन पाएंगे, है ना।
हाँ हाँ। अरे लेकिन संगठित अलग अलग क्यों हो रहे हैं? क्या इस पे कभी क्या कभी बहुजन समाज लोग क्या इस पे कभी चिंतन मंथन नहीं करते?
इनका होने के कारण ये, हाँ इनका
मैं जैसे उत्तर प्रदेश की बात करूं, उत्तर प्रदेश में बीजेपी सत्ता में आ गई और जो विपक्षी थे वो हार गए, लेकिन उन्होंने कभी उस पर चिंतन में चिंतन मंथन नहीं किया। लेकिन मैंने देखा कि भारत भारत बीजेपी ने उस पर चिंतन मंथन किया और अपनी देखा कि हमारा वोट बैंक कम क्यों हो गया, लेकिन आज तक BSP ने या किसी समाज किसी ने उस पर चिंतन मंथन नहीं किया, क्यों आखिर? क्या वो अपने अंदर झांकी नहीं देखना चाहते कि हमारी क्या कमियां हैं?
माननीय
क्या केवल समाज में ठीकरा होना चाहते हैं, अलग अलग हो रहे हैं, वो संगठित नहीं होना चाह रहे?
माननीय पत्रकार महोदय जी, मैं आपका आभार धन्यवाद करता हूं और आपका बात को भी मैं समर्थन करता हूं, लेकिन मेरा आंदोलन बारह मेरा आंदोलन बारह प्रमुख मांगों को लेकर के है और बारह प्रमुख संबंधित हमें इस बात को मैं रखा हूँ। और रही बात आपको विचारधारा को लेकर के, तो हम अपने आंदोलन के माध्यम से आंदोलन तो ये कर ही रहा हूँ और हम भरपूर प्रयास करेंगे कि जितने भी हमारे बहुजन संगठन है और जितने भी राजनीतिक संगठन है, सभी संगठनों से मिलेंगे और एकीकरण के लेकर के बात करेंगे, जो कि इस मुद्दे के लेकर के बात अभिषेक जाट कर रहे हैं, जो कि वो भी छब्बीस नवंबर का एक बहुत बड़े आंदोलन कर रहे हैं, बहुजन बहुजन नेता एक मंच पे आओ।
हम्म हम्म।
तो मैं सम्मान वो भी करता हूँ, अभिषेक जाट को धन्यवाद करता हूँ कि ये संघर्ष किया।
आप BSP की तरफ, आप BSP बहन जी को बात करेंगे या फिर चंद्रशेखर रावण, किसको आप सपोर्ट करेंगे?
हमारे दोनों ही जो है ना आदर्श सम्मान है।
हाँ हाँ।
बड़े भाई चंद्रशेखर जी के पास एक बहुत बड़ा ऊर्जा पावर है, जो कि उनके पास बहुत बड़े जनसलाभ है।
हम्म हम्म। हम्म
बहन मायावती जी जो है ना राजनीतिक अनुभव उनके पास विकल्प है विकल्प है।
हम्म हम्म
तो मैं चाहूँगा कि बहन मायावती जी, बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी और हमारे पाखंड के ऊपर में अगर प्रहार करने वाले अगर अगर शख्स है तो वो दिखता है बावन विश्राम साहब।
हम्म
हम चाहेंगे कि मान्यवर बावन विश्राम साहब, ये तीनों महानायक जो है हमारे जो खास करके एस एस सी कैटेगरी का जो सदस्य हैं, इन लोग तो एक मंच पर आए, जो कि हम लोग एस सी कैटेगरी का हैं।
हम्म क्या बहुजन समाज में बावन मेसराम, चंद्रशेखर रावण, मायावती के अलावा और कोई पाखंड पे प्रहार नहीं करता? क्या और पाखंड की बात नहीं करता?
प्रहार सबको ही देखिए, नहीं नहीं कर सबको ही कर, सुनिए, नहीं नहीं
आप कैसे बहुजन समाज की बात कर रहे हैं? आप खुद अपने एक जाति के महापुरुषों को गिना रहे हैं।
नहीं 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 मैंने मेरे मेरे कहने का उद्देश्य ये नहीं है कि नहीं नहीं सुनिए सुनिए, मेरे कहने अगर वो अगर पाखंड का अगर बात करता तो अभी INDIA गठबंधन के लेकर के समर्थन नहीं करता।
कहाँ बहुजन समाज की बात कर रहे हैं आप? जाति की बात कर रहे हैं फिर आप? कौन?
या अभी देख लीजिए जितने भी विपक्ष में पार्टियां जो हमारे हैं तो लोग INDIA गठबंधन के समर्थन में क्यों चला गया? अगर बहुजन का अगर बात करते तो सारे बहुजन नेता एक मंच पर आकर के आप दे आप देख सकते हैं, आपको पता सब कुछ है, हम क्यों बोलेंगे?
कौन चला गया INDIA गठबंधन में?
इसलिए मैं मैं ये नहीं नहीं हम ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि हमारे जो आंदोलन है वो बारह प्रमुख मांगों को लेकर के बेहतर होंगे महोदय जी कि आप हमारे बारह मांगों को लेकर के आप सवाल करें, मैं इनका जवाब दूंगा।
अरे तो राम बताइए ना आप, मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ।
रही बात राजनीतिक मूवमेंट के लेकर के, तो आप इससे अलग बात कर सकते हैं, मैं बात को रख सकता हूँ।
चलिए ठीक है।
लेकिन बड़ी बात तो ये है कि जिस चीज़ को आप लेके चल रहे हैं, पूरे देश के अंदर में नशा को बैन किया जाए, इसका मॉडल तो अभी फिलहाल पूरे देश के अंदर में सिर्फ दो जगह दिख रहा है, एक गुजरात में और एक बिहार में।
जी। जी।
लेकिन फिर भी चोरी छिपे इस कदर वहां पर शराब की बिक्री होती है कि लोगों की जानें तक चली जाती है।
बिल्कुल। देखिए सर, आपने जिस प्रकार कर रहे हैं कि एक मॉडल दिख रहा है गुजरात में शराबबंदी को लेकर के और एक बिहार पे लेकर के।
हम्म
अगर बिहार पे अगर शराबबंदी बंद है तो झारखंड में ओपन है।
हम्म
झारखंड में अब सारे जितने भी सदस्य जो झारखंड में पी रहे हैं तो वो बिहार वाले भी जा कर के वहाँ पीते हैं और बिहार वाला प्रोडक्ट जो है ना झारखंड में नहीं हो रही है, तो इससे कहाँ हो पाएगी? इसके एक ही उद्देश्य है कि पूरा केंद्र द्वारा जो है ना केंद्र द्वारा से यह हमारे पूरे राष्ट्रीय स्तर से यह पूरे संपूर्ण नशा को बैन किया जाए, क्योंकि देश का भविष्य हमारा युवा है और कहीं ना कहीं युवा आप लोग भी हैं और आने वाले बच्चे हमारे भविष्य जो है वो भी वो बहुत छोटे छोटे मासूम बच्चे जो आठ साल बारह साल का है, जो उनको जो है ना स्वस्थ जो है ना ऑक्सीजन लेना चाहिए, अभी वो जो है ना गांजा और ये बीड़ी सिगरेट जो ना धुआँ खींच रही है, तो कहीं ना कहीं हमारे देश का भविष्य के साथ बर्बादी का कारण बन रही है नशा। तो इसलिए माननीय प्रधानमंत्री हमारे देश के तमाम जितने भी केंद्रीय से लेकर के हमारे जितने भी राज्यों में जितने भी मुख्यमंत्री हो, जितने भी हमारे पदाधिकारी हो और हमारे केंद्र सरकार हो, ये सभी लोग का जिम्मेवारी बनती है कि देश का भविष्य युवाओं को बचाना, नशा मुक्त करना, नशा मुक्त देश बनना, और नशा मुक्त देश से ही हमारे देश का भविष्य है, ना कि नशा मुक्त रहने से हमारे देश का भविष्य होगा। इसमें हमारे आने वाले पीढ़ी बर्बाद हो जाएंगे।
आएँ और देश का संविधान बचाएं, लोकतंत्र बचाएं। संविधान और लोकतंत्र बिल्कुल खतरे में है।
हाँ हाँ।
अगर ये हमारे नेताओं ने ऐसा नहीं किया तो चौबीस का लास्ट चुनाव होगा, उसके बाद चुनाव नहीं होगा।
हम्म हम्म।
मेरी अपील है ये।
अच्छा, जैसा कि सर आपने कहा कि सभी बहुजन के नेता एक प्लेटफॉर्म पे आए, तो सर ऐसा वो क्या मूल मंत्र होगा, किस मुद्दे पे वो लोग सहमत होंगे?
वो राजनीति वो करते हैं, हम थोड़ा करते हैं। वो करें अपना, वो विचार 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 करें।
नहीं, आपने गाना आए तो कैसे, क्या आप अपने आप अपने अपने मतलब समझ बताइए।
भाई देश की आज़ादी बचाने के लिए लोग फांसी पर चढ़े हैं, क्या ये अपने अहंकार को दूर करके इकट्ठा नहीं हो सकते? इन्हें शर्म आनी चाहिए इकट्ठा नहीं होते तो।
हाँ,
संविधान बचाने के लिए इकट्ठा हुए बस ये।
आप आप कह रहे हो संविधान बचाने के लिए, MODI जी कह रहे हैं कि संविधान बचा हुआ है और देश प्रगति
संविधान बचाने का।
MODI जी से जब सुनिए सुनिए सुनिए, 26 जनवरी 1950 को जैसे ही संविधान लागू हुआ, आरएसएस ने संविधान की कॉपियों को आग लगाई, बाबा साहब के पुतले फूके।
की राह पे है, कैसी बातें कर रहे हैं? हाँ। हाँ।
9 अगस्त 2018 को यही संविधान की कॉपी में आग लगाई। MODI जी और आरएसएस संविधान के समर्थक कभी नहीं रहे, ना आगे रहेंगे। ये क्लियर कट है। आरएसएस की विचारधारा संविधान विरोधी रही है। उन्हें गोलवलकर का हिंदुत्व पसंद है और मनुस्मृति पसंद है और जो है बंच ऑफ थॉट पसंद है।
तो आपको क्या लगता है, आप जिस तरीके से बातचीत कर रहे हैं इससे क्या कुछ असर पड़ेगा 2024 में क्या?
देखिए, जो लोग संविधान की शपथ लेकर के उसका उल्टा काम करते हैं वो देशद्रोही है।
हाँ। हाँ।
बस
हाँ। तो फिर आप इसको कैसे रोक पाएंगे?
रोक पाएंगे, जनता इकट्ठी होकर रोकेगी।
हम्म।
अंग्रेजों को भी तो भगाया था।
तो हमने इनसे बातचीत करी, इनकी बारह मुख्य मांगे हैं, उनमें से जो जो मेन जो मुख्य मांगे हैं वो नशा बंद कर को नशा बंद करने को लेकर है। जो आज के जो युवा हैं जो गांजा और सिगरेट की लत में आ जाते हैं उसको लेकर ये लोग यहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको हम एक बार दोबारा पोस्टर दिखा देते हैं, जो यहाँ पे इनका जो एक ये है कि चंद्रशेखर आज़ाद जी को जेड प्लस सुरक्षा दी जाए, इनकी ये भी मांग है। और नशा बैन को लेकर भी मांग है, एक देश एक शिक्षा होनी चाहिए, ये भी ये लोग बोल रहे हैं। और जो सफाई कर्मचारी को भी देशभक्ति का सम्मान और शहीद का दर्जा दिया जाए, ये भी इनकी जो मेन मुख्य मांग मांगों में आता है। और अगर इनकी मांगें नहीं पूरी की जाती हैं तो आगे भी ये लोग अनशन करेंगे, ये इनका कहना है। आप इनकी बात से कितना सहमत है मैं ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।